हर्याना की हर अपडीट के लिए बेल आइकन दबाएं और सब्सक्राइब करें स्टीवी हर्याना निजूज नमस्कार स्वागत है आप सभी का आपके अपने खास कारिक्रम किस्मत कनेक्शन यहा कि आपका अपना खास कारिक्रम किस्मत कनेक्शन जुसमें आप अपने दिन को कैसे बहतर बना सकते हैं तो जानते ही हैं साथी साथ किसी समस्या का हल भी अगर आप जाना चाहते हैं तो उसके लिए उपाय भी हमारी टैर्वक्सपर्ट आपको जरूर बताती हैं और आपकी मदद करती हैं तो चले हमारी टैर्वक्सपर्ट जुड़ चुकी हैं उनका स्वागत कर लेते हैं बहुत स्वागत है आपका रंजना जी तो एक बार फिर से इस कारिक्रम की शुरुबात करते हैं हर रोज के तरह आज के सुविचार से आज का सुविचार है किसी का दिल दुखा कर माफी मांगना बहुत आसान होता है मगर जब आपका अपना दिल दुखता है तो उनको माफ करना बहुत मुश्किल हो जाता है साथ दिन के शुरुवात हुई है, इसके लावा आज का जो कारिक्रम है, उसमें हम आपको बताने वाने है कि किचन का वास्तु कैसे होना चाहिए, यानि महिलाओं की तस्वोई होती है, जो सबसे महत्वपूर हिस्सा होता है, उसको वास्तु के हिसाब से किस तरीके से सही नमबर एक वालों के लिए कैसा रहेगा आज का दिन? आप जरूर थोड़ा दो रोटी उस पे गुड़ और काला तिल रखकर गाएं को दीजे, फिर आपको देखे कि आपका दिन बहुत ही जादा अच्छा होता चलाएगा, आपका रंग है लाल और आपका जो अंक है वो है नमबर 9, जो है तो नमबर 9, आपका लगी अंक है जो आप जान सकते हैं, कोई सवाल जो आपको परिशान कर रहा है, उन तमाम सवालों का जवाब आप हमारी टेर एक्सपर्ट से ली सकते हैं और लगातार आपके टीवी स्क्रीट पर इनमबर फ्लेश के जा रहे हैं, लेकिन एक अपील यही कि आप जब भी हमारी साथ जोड़े कृपया टीवी के आवास को कम कर दें, जरा किच्वन के वास्तों के तरफ भी नजर डालें, क्या कुछ है? बहुत जरूरी है जो किच्वन है वास्तों के हिसाब से साथ इस्ट में होना चाहिए, इस्ट में भी हो सकता है, अगर कभी भी नॉर्थ इस्ट या साथ वेस्ट में कभी भी नहीं होना चाहिए, इससे घर की स्थिति काफी खराब हो सकती है, साथ वेस्ट में होने से जो ल आप किचिन अपने घर में देखें तो वह साउथ इस्ट डाडिक्शन में होना चाहिए इस्ट में भी हो सकता है और जितना भी हो आपका जो ग्यास का चूला होता है जो आपका बर्नर है वह आपका साउथ इस्ट में हो तो बहुत ही बेतर रहता है क्योंकि वही जो है अगनी West में रखे और रोज मरा का समान है वो आप West में रखे घर के जितने भी बिजली के उपकरन है उनको South East में ही लगाए जैसे की Mixi है, Toaster है, Microwave है या आपके पास ODG है उनको South East में ही लगाने की कोशिश कीजिए इससे बहुत जादा आपके लिए ठीक रहेगा और आपका जो Fridge ह उसको भी आप देखे साउथ की सायल स्थान में रख सकते हैं, South East में काफी चीज़ें हो जाती हैं तो कहीं बारी ये मुश्किल हो जाता है, तो South में रखने से ये हो जाता है, उसका जो दर्वासा है वो North की तरफ खुलता है और वो आपके लिए बहुत जादा बेतर रहता ह हैं, कहीं ना कहीं बच्चों को लेकर, बच्चों के स्वास को लेकर बहुत जादा चिंतत दिकाई दे रहे हैं, उनके लिए हम आपको सिजेशन यहीं देते हैं, कि आप जरूर ब्रस पत्वार वाले दिन दो बेसन के लड़ो मंदिन में रखना शुरू कर दीजे, और और आपका जो अंक है, वो है नमबर तीन, आज केले के पेड़ के नीचे चनी की दाल, गुर्ड और थोड़ी हल्दी का दान कीजिए, तो आप देखेंगे, बहुत जादा आपको भी लाब मिलेगा, और आपके बच्चों की स्वास्त में, उनके पढ़ाई लिखाई में भ बहुत जादा आपको फर्क दिखाई देगा, चाले तो उम्मीद करते हैं कि इन तमाम टिप्स को आप फॉलो करेंगे और अपने दिन को बहुतर बना सकते हैं, नमर दो आलों बढ़ते आगे, और एक कॉलर ले ले लेते हैं, आश्वा हमारे साथ जुर चुकी है, नमस्का नाम बताई और उनकी जनतिती बताईे? उनका नाम यसपाल है और जनतिती थी उनकी 31 दिसमबर, 31 जनवरी, 31 जनवरी, 31 जनवरी, जन आपको पता है उनका कौन से सन में हुए थे? जन आपके सवाल का जवाब दे रहे हैं, देखी इनका जो नाम है और इनका जो जनम तिती है, उसकी हिसाब से हम देखते हैं, राहू का बहुत जादा प्रकौप है इनके लिए, और जितना भी हो सके आप रोज बाजरा और चीनी चडिया और चीन्चों को डालिए, और और आपको बहुत जादा ये भी जरूरी है कि जितना भी आप कोई घर में अगर खुता रख सके और उसकी सेवा करेंगे, उससे भी बहुत जादा फरक पड़ेगा, क्योंकि राहू के हिसाब से जो इनकी माइन में हमेशा टेंशन, कन्फूजन रहती है बहुत जादा, ये कभी भी अपनी बात पर टिक नहीं पाते हैं, तो इसके लिए ये जो दो हमने उपाएं आपको बताया हैं, उससे बहुत जादा आपको लाब मिलेगा, साथ-साथ आप रोज एक बारी शिफ चालीसा का भी पार्ट कीजिए, इसको आप चालीस दिन कीजिए, फिर आप कीजिए, शान्त रहिए, और जो उपाएं बताएं आपको वो कीजिए, फिर आप देखिया, काफी जादा इनको फर्क लगेगा, छोले आशा जी, अमीद करते हैं, कि आपको आपके सवाल का जवाब मिल गया होगा, और जो उपाएं आपको बताएं गए हैं, जो उनको रहे हैं, जिस करके ये बहुत जादा चिंतत हैं, और फाइनांस को लेके भी बहुत जादा चिंतत दिखाई दे रहे हैं, तो इसलिए हम इनको यही सिजेशन देते हैं, कि आप जो एक बहुत ही पावरफुल लक्षमी मंत्र है, उसको करेंगे तो उससे बहुत जादा मिलेगा आप हो आप लिखना चाहें तो लिख सकते हैं ओम श्रीम हरीम श्रीम कमले कमलाले प्रसीद प्रसीद ओम श्रीम हरीम श्रीम ओम महालक्षमे नमा इसके साथ साथ अगर आप चावल का आजदान करेंगे तो उससे बहुत जाद आपको लाब मिलने वाला है इसलिए यह जो टेंशन आपकी पैसे को लेकर है, इस मंत्र से काफी हद तक ठीक हो जाएगी, और ये आपको करते ही रहना पड़ेगा, अगर आपको ये मुश्किल लग रहा है, तो ओम लक्षमे नमह का मंत्र एक सो आट बार आप जरूर करना शुरूर कर दीजे, आपका रंग जो है, व बहुत ही बहतर है, मगर इनकी लाइफ में भी थोड़ा स्वास तो के लेकर काफी प्रॉब्लम्स दिखाई दे रही है, और ये जो प्रॉब्लम्स है पट्टों के हिसाब से, ये नसों की प्रॉब्लम है, जो की धीरे धीरे इनकी हेल्थ को डाउन करती जा रही है, बहुत साथ डॉक्टर चिकिट सा कराएं, ताकि आप नर्व के लिए जो भी आपको करेक्ट मेडिसन होगी, वो आप लेना शुरू कीजिए, उससे बहुत जादा लाब मिलेगा, और साथ साथ जितना भी हो सके, ओम, ब्राम, ब्रीम, ब्राम सब, बुद्धाय नमा का मंत्र भी कर लखे अंखे, नमबर च्वालों उपाएं, फॉलो कीजिए, दिन को बहतर बनाएए, नमबर पांच वालों के लिए कैसा रहेगा आच का दिन, कोपी जान लेते हैं, नमबर पांच वालों के लिए हम देखते हैं, इनके लाइफ में काफी स्ट्रॉगल चल रहा है, बहुत म अम्तिहान लेता है, अम्तिहान में आप जरूर पांस हों, इसलिए आप मेहनत करते चले जाएए, फल जरूर मिलेगा, थोड़ा सा दिले है, और दस पन्दा दिन का, इसके साथ साथ अगर आप रोज थोड़ा सा चावल अगर आप दान कर देंगे, उससे बहुत जादा ला आपके लिए लखी अंख है, जो भी उपाय दिया गया है, उनसे आप अपने दिन को वहतर बना सकते हैं, एक छोड़ी से ब्रेक लिए आपर हम रुख रहे हैं, जल्द आपते हैं अपरे के बाद एक बार फ़र से आपका स्वागत है, आपके अपने खास कारिक्रम किस्मत कनेक्शन में लगातार, हम तमाम लोगों से जो बाचीत है, उनके समस्याओं का हल है, वो भी आप तक पहुंचा रहे हैं इसके अलावा आप अपने दिन को कैसे बहतर बना सकते हैं, वो भी इस खास कारिक्रम में हम बता रहे हैं साथी साथ किचन का वास्तु कैसा हो, उस पर भी आज प्रकाश डाल रही है हमारी टेल अक्सपर्ट, तो कुछ और टिप्स जो और टिप्स हैं वास्तु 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 के लिए हम बताना चाते हैं, कि बहुत जरूरी है कि कई बरी लोग किचन के अंदर ही मंदिर बना लेते हैं, यह एक्दम गलत होता है, ऐसा कभी नहीं करना चाहिए दूसरी बात यह है कि जो डस्ट पिन होता है, उसको रात को ही किचन से बहार निका देना चाहिए, नितो किचन के अंदर कॉक्रोजिज या किसी भी तरह के जो बैक्टीरिया वाइरिस है, वहां पनपने लग जाते हैं, और डेफिनिटली कोई ना कोई बिमारी जरूर आ ज सकती है, और साथ-साथ घर के बच्चों को और जो घर में आपके हस्बिन हैं, उनको आ सकती है, इसे बहुत जरूरी है कि रात को वहां से डस्ट पिन निकाल दें, जो भी उसमें कुड़ा करकर है, और किचन एक्दम साफ करके रात को सोना चाहिए, सुबे किचन में जितना साथ चींटियों के लिए भी बनाएं, रोज सुबे पांच रोटियां जो है, वो बनानी चाहिए, कुत्ते के लिए भी बननी चाहिए, इसको रोज अगर आप दान करेंगे, इससे आप देखेंगे, काफी जो आपके घर की प्राब्लम्स हैं, टेंशन हैं, वो ठीक हो रहे हैं, और जो आन लेते हैं, नमबर 6 वालों के लिए कैसा रहेगा आचका देमी? बिजनस में प्राब्लम्स आ रही हैं, उसके लिए एक बहुत ही अच्छी हेल्प आपको कही ना कहीं से जरूर मिलेगी, भगवान की तरफ से, जो की आपके कोई अच्छे दोस्त, या अपने आपके कोई अच्छे पुराने रिष्टेदार की फॉर्म में आपको आईगी, इससे घबराये मत, जो सिचुएशन आने वाले है, उसके लिए आप पॉजिटिव हो जाएए, और जितना भी जल्द हो, आप अपने स्वास्त को बहतर बनाने की कोशिश कीजिए, हिम्मत अपने अंदर लाएए, साथ साथ दुरगा कबच का पार रोज कीजिए, फिर आप आपके जो प्राबलम्स हैं, बहुत ही जल्दी खत्म हो जाएंगे, आपका रंग जो है, वो है ब्राउन एन मजेंटा, और आपका जो अंक है, वो है नमबर साथ, चले नमबर साथ आपके लिए लगए अंक है, अब नमबर साथ वालों के लिए कैसा रहेगा आज का दिन, नमबर साथ वालों के लिए हम देखते हैं, इनका दिन बहुत ही बेतर जाने वाला है, मगर कहीं नगे इनके माइन में बहुत जादा कन्फूजन, परिशानी दिखाई दे रहे हैं, कोई नई डिसिशन लेना चाहते हैं, जिस करके ये बहुत जादा टेंशन में हैं, मगर इनके टेंशन भी बहुत जल्द इनको खत्म करने चाहिए, क्योंकि जो भी ये प्राब्लम से, जो भी ये बात से जूज रहे हैं, उसका हल इनको आज शाम तक डेफिनेटली मिल जाएगा, और उसके लिए बहुत जरूरी है, आप ओम, गंग, गंपताय नमहा का मंत्र आप एक तो आट बारी और गंपती जी पे आप केले चड़ाइए, फिर आप देखिए आपके बहुत जल्द ये जो भी सिचुएशन है, आपके फेवर में होने वाली है, आप एक तम पॉजिटिव रहे हैं, आपका रंग जो है गुलाबी और आपका जो अंक है, वो है नमबर चुछे नमबर चुछे आपके लिए लखी अंक है, जो भी उपायाब को देगे हैं, इसे आप दिन को बैठर बना सकते हैं, नमबर आट और नौव वालों के लिए कैसा रहेगा आज का दिन जान लेते हैं, नमबर आट वालों के लिए हम देखते हैं, इनको काफी दिन से जो मेहनत कर रहे हैं, उसके लिए इनका भी अब मेहनत जो कर रहे हैं, उसका फल मिलने का समय आ गया है, बहुत जल्द इनको एक बहुत यची खुछकबरी मिलने वाली हैं, और जिन लोगों की घर में कोई बच्चे हैं या जिनकी शादी नहीं हुई, उनको डेफिनिल्ट बेटर ही रहेगी, इसके साथ अगर आप घी थोड़ा सा दहीं और थोड़ा सा शहद अगर आप मंदिर में डालेंगे, इससे चड़ाएंगे मंदिर में तो उससे बहुत ज़्यादा आपको लाब होगा, आपकी रिलेशन्शिप आगे चलकर बहुत ज़्यादा बेतर रहे गए हैं, उनको आप ज़रूर फॉलोग कीजाए और आप बारी आखरी आंग क्यानी नंबर नौ की कैसा रहेगा आज उनका दिन? चाहिए और पूरा मन और अपना सनलगन होकर अपने काम में जोड़ जाएं पूरी अच्छी एनरजी के साथ, और इनका जो रंग है वो है सफीद और इनका जो अंक है वो है नंबर दू, आज अगर ये दूद और चीनी का दान करेंगी, इस से इनको बहुत जादा लाब मि चाहिए नंबर नौ वालों और अपने दिन को बहुत बने, बहुत शुक्री आपका त्वाम टिप्स के लिए और इन तमाम बातों को हम तक साज़ा करने के लिए, इसी के साथ कस्मत कलेक्शन के इस खास कार्व कर में फिलाल आज के लिए इतना ही, नमस्कार. झाली कोर झाली क्राव कर दो करने के लिए यादा.